हेलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे हो मैं दीपा और मा भुप्षा जूकिशन फॉर एक्सलेंस के इस एड लर्नी क्लासेंस में आप सबी का स्वागत करते हूं हम बच्चों क्या है एक्जाम सिरीज में है न और आपके अभी तक हिंडी इंगली इंगली गणी विज्ञान सब क और बहुत अच्छे गया आप लोगों के बात नहीं है जितना दिया आपने बहुत अच्छा दिया और अभी भी स्कोर करने के लिए आपके पर समाज़ेंस संस्क्रेट यह सब्जेक्स हैं तो बिल्कुल डरने की जातनी है चार पेपर हो गया मतलब आप लोगों को जो मिश क्या मिशन मार्च पे निकले थे हैं अगे शच्छी नाम चलेगा मेरे बच्चों को मेरे बच्चों को नाम तो आने वाला ही अब ही आई ही आप जैसे बच्चों के लिए जिनके लिए बहुत लगा कि भी या हमारे बच्चे भी जाना चाहिए तो हमने आपके लिए ये क्लास लाइक है ना और आप लोगों ने गणित पढ़ा इंग्लिश पढ़ा रमेश सर से विज्ञान पढ़ा मुझसे हरी सर से है ना इतनी चीज़ पढ़के आप क्या है समाच विज्ञान में आ गए हो आपका सब बहुत लगता है इसकी it डागता है की कि लिखना बहुत है मैन Wine को य। इसा लिखे समर्जम नहीं आता बलकि मैं बोलती हो क्या ग्या हम समझ नहीं रहीज़गेतर नहीं समयतक्ना दो काफ सब्सक्तित्रव मैं चैप्टर पढ़ना ही था जब मैंने रिविजन स्टार्ट कर आया था तो सिरह बताती हूं अरे यह पढ़ लो काफी है और पूरा चैप्टर को पढ़ते हैं पढ़ाते हैं बच्चों को उसके बाद बताते हैं फिर अगले सेशन में क्या करते हैं अगले कारश में अच्छा पूरा साल पर पढ़ाई कराते हैं तो वैसा हमने आपके साथ भी कोशिश किया कि रिविजन में आपको चीजे बताए तो आपको क्या अब डर लग रहा है कि भाईया दो दिन बाद पेपर है क्या करें ठीक है आज क्या है चोगदा है 15-16 सिर्फ तीन दिन है और आधा दिन पेपर के पहले होता है रीकॉल पेपर लिखने से पहले रीकॉल पेपर लिखने से पहले रीकॉल पेपर लिखने बैठते हो जाते हो क्या करते हो रीकॉल करते हो अच्छा यह आंसर ऐसा ऐसा था ठीक इसकी दो तो रीकॉल करना है आपको है तो इन तीन दिनों में रीकॉल ग्र्क्राइब लिखो क्राकी हाथ चल सके है ना साइंस के पर नहीं चलर कैसे गया अच्छा गया कौण से बहुत ऊप हीजी बना है ना यह सब इसिल तरीकों से अलग-अलग पढ़ना है वह बताती हूं ठीक है तो आज वो बच्चों एक्जाम वोड में जाने से पहले अच्छे से चीजे तैयार कर लो पहले भी बताते आरे हूं किया रिलकुल टैशन निंग देना अपने माइन को क्या करना रिलाक्स करना ओम चैटिंग करते रहो रिलाक्स होके करते रहो ठीक है चलो देखो हम लोग ने शुरू से क्या बताते आई थी हमें नौ इकाईयों में नौ इकाईयों में 21 अध्या है 75 रंग के लिए क्या है मार्श मिशन पर निकले थे हम लोग है ना और ये कब था भई हमारा मार्श मिशन हमारी लड़ाई कब है 17 मार्श आज से ढ़ाई दिन बाद आधा दिन निकल गया आज का ढ़ाई दिन बचा ठीक है चलो ब्लूप्रिंट मैंने पहले भी समझाया था अब फिर वापस समझा रही है वापस समझाने का रीजन यह है ताकि आप जब कोशन को फिर से पढ़ो लिखो तो आपको पता हो कि कौह से आने वाला है तो अगर जिसे मैं इति हास पढ़ा रही हूं तो पहरे चेप्टर से मुझे सिर्फ चार मार्श से कोशन करना है दूसरे चेप्टर से दो मार्श में कोशन तीन इकाया से भी Imam such संसाधन और जहां तक यह जो एक कोशन है विकास की समझ से आएगा ठीक इसे यह कोशन से दो माख से कोशन आएगा जो क्या है अथवा में दिया होगा आपको क्या है उसके दो सनसे दो कोशन देंगे इसमें से एक बनाना होगा तो यह क्रिशि दो के तो तरीके से तो इन दोनों से क्या है यह दो चैप्टर है यहाँ से आएंगे और तो पांच माक्स कोशन इसी से ही आएगा ठीक लगभग यही है ठीक आगे आजाओ खनी संसाधन और दोगी करन ठीक तो इनसे क्या है तो इसको बहुत वर्साटाइल करके पढ़ लेकिन अगा सिफ चैप्टर को देखोगे इजी है जैसे दो माक्स कोशन यहां से आता है ठीक चार माक्स का कोशन आपका सरकारी बजट करने दारन से आजाता है तो इस तरीके से आपने पढ़ा है मैंने पहले वी जब चैप्टर पढ़ाई थी पूरुचे बताई थी ठीक अब आज जब माना संसाधान स्वतंत्र लोकतंत्र भी राजेतिक संस्था हो ठीक यह क्या है तीन और चार ठीक तो इनसे क्या है एक ही जैसे कोशन वह तीन नंबर पूछे चार नंबर तो आपको क्या यह दोनों चैप्टर को एक दो माक्स में लिखो या तीन माक्स में उतनी चीजें लिखनी थी ठीक है तो वैसा हमने त्यारी किया था आजओ यह क्या था विश्वी सधी में लोकतंत्र जंसा भागी था ठीक इससे क्या था इन दोन चैप्टर से हमारा छे माक्स अफिर कोशन का आ रहा है यह रानीजिक यह पूरा समझाया था आपको बोला था किसी तरह से तैयारी करेंगे में हमने पुरी तैयारी की थी अब क्या करना है आपको galaxy करना है अब इतना पूरा पढ़ लिया है अब क्या है आपको सिर्फ क्या करना है रीकॉल करना है कि क्या क्या चीजे पढ़ी थी और कौन-कौन से आंसर को लिख के देख लो जो लिखने की जरूरत है ठीक कि देखो हमने क्या था राजा अध्धियाई बाटे थे मंतrní और सिपाही क्योंकि हम क्या यूद्य कहा हमारा कया था भई पहले क्या कर रहे थे हम लोगई सिपाही अध्याय को पढ़े मंत्री अध्याय को उसके वजर राजा अधिया को ठी के तो आप पाइपर explor पहला रहें ठीक है तो वैसे अध्याय को तैयारी करने थी हमने की ठीक है तो राजा अध्याय में पहला क्या था प्रत्रम विश्युद्ध यूंकि इससे सिर्फ चार मार्ण कोशन आना था इकाई तीन भायर के सविधान निर्मान और सविधान साशन व्यवस्त था इससे छे माक्स का एक था तो राजा को हराना है तो हम पहले क्या करते वाइया सिफाईयों को मारते हैं फिर मंत्री को मारते फिर राजा को अब पोन देगा दो मॉक्स तीन मॉक्स चार मॉक्स अगर वह माइस अच्छा गया वह कोशन अच्छ लिखे तब आपका कोशन क्या आँशर क्या पूरा पेपर वह अच्छा से करेंगा ठीक तो राजह अध्याय में इनकी तैयारी बहुत अच्छे है इनने chapter के कोशन नें जोएकि में आप लेना है क्योंकि वह क्या आपको क्या करनाफैर नहीं लेना उस दो पाँच कोसें को आपको बहुत अच्छे से लिखना है क्यों बच्चा देखो आप घर का दर्वाजा खोलते हो आपके घर के सामने ही एकदम कछड़ा हो ठीक है तो महमान जाएगा तो बोलेगा यारे किसे किसे हाबे बननी रखाए का यारे मैंना बोलेगा है ना फिर आप अच्छे से उसको भले अच्छे सोफ़ा में बठाओ लेकिन आ आपका दिमाग खराब होगा जाते तक आप किछ-किछ किछ करोंगे और जहां गय होगे वहां दिमाग करा होता है तो यहीं चीज क्या होगा एक्जाम करने वाले के साथ आपका पर चैक करका करेगा आपने अगर सिक्वेश वाइश बहुत च्छे से आंसर लिखा है ठीक One स स्थेख पंदरह होंगे पांच वस्तुनिस्ट पांच खालिस्तान पांच क्या होंगे आपके सहीं जोड़ी मिला ठीक तो यह को क्या है इसमें कोई आपको अच्छे से लिखने हैं ताकि जो इंज्डिलेटर है वह आपका 2-3 पेज बहुत अच्छे होने चाहिए अगर वह ब लीख तो यह पतंश्यार बच्चा हो पूरा लग लिए और आखर से चेक करें और आखरी तक इंट्रेस्स जेक करें अपने दो मरक्स-ंपर क्सार्डिक से को खचर बचर करदिया इसलब बोड़ने करते हो। नम्पर का फिर पास में और शुरू यह दूरिका था बच्चनı की नि पढ़ाई की है बच्चा होश्यार है और बच्चा चीजों को समझ के लिखता है ये करेगा तो वो भी समझ के आपको मांक्स देगा ये नहीं चल कुछ भी लिखा है मैं एक मांक्स दे तो आधे मांक्स तीन का है तो एक मांक्स नहीं और पूरे में पूरे मांक्स देगा तो पूरे में पूर और खाले सुरक्षा उपने उश्वादों का खात्मा ठीक है इन चैप्टरों से तीन चार यहां से दो और तीन ठीक यह है अब आते हैं सिपाही अध्याय जो सब कुछ लेके बैठे चुटर-बुटर सब यह है चार ठीक यह चारिकाया ऐसे है जिससे दो भी आएंगे एक भी पूरे सिपाही अध्याय हमने रंडीती बनाई थी शुरू से ही चलाते आ रहें कि हमको सिपाही ओको राना मंत्री को राना राजा को तो हम सामने वाले को भी ऐसी बनेंगे पहले क्या सिपाही अध्याय सिपाही कोशन कौन-कौन से 2 और 3 उसको अच्छे से दिखाएंगे चार और पाच उसको अच्छे से लिखेंगे फिर हमारा राजा उसको बहुत अच्छे से लिखेंगे तो भाईया बताओ आप राजा बनोगे की नी बनोगे मैरिट में आओगे की नी आओगे आओगे ना तो राजा मंत्री चोड सिपाही बच्पन का गेम आप खेलेंगे चोर कोई नी बनेगा हम तो राजा बनेंगे और राजा वाले तक बहुत अच्छे से लड़ाई है को एक एक रंडिती में जाएंगे चलो आगे आजो ब्लूप्रिंट में आपने के देखो आपका पेपर 75 मार्क्स का होगा और मेरे बच्चों 3 घंटे का होगा ठीक पहले भी जब सैंपर पेपर कराई थे तो मैंने अच्छे से बताया था कि आपको त्यारी कैसे करनी है पहले इससे पहले चलो पेपर के आपको देख लेए फिर से बता देते हैं एक मार्क्स से कित्ते होंगे 15 कोशन होंगे ठीक 2 से 6 मतलब 5 कोशन क्या होंगे आपके 2 मार्क्स के होंगे 4 कोशन 3 मार्क्स के 4 कोशन 4 मार्क्स के 2 कोशन आपके 5 मार्क्स के और 2 कोशन 6 मार्क्स के इस तरीके से आपका पूरा पेपर बटा होगा ठीक इसके 15 कोशन इसके 5 कोशन इसके 4 question, इसके 4 question, इसके 2 question, ठिक? इतने थे, आपको करना क्या है? ठिक? देखो, ये रास्ता है, यहाँ पर आपको पहुँँचना है, एक माक से 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे ऐसे मत पहुँचना, सीधा सा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे जाना, मतलब पहले एक को सॉल करना फिर दो फिर तीन चार पांच छे मैंने बोला ना सिपाहियों को करते जाओ फिर मंत्रियों को फिर राजा पर आओ राजा अगर आपको मंतरी और क्मस सिपाही बहुत अच्छे होंगे तो पता चल जाएगा जिक अब कैसे करना है तयारी अभी आप डेड़ दिनों प्या करोगे देखो आज कौन सा है बच्चे 14 ठीक आज का आधा दिम क्या करोगे 2 marks के जितने भी कोशन से उसको करो और 6 marks के कोशन उसको करो ठीक कल क्या है पंद्रा 3 marks, 4 marks, 5 marks ये कोशन जहां से भी आ सकते हैं ये जितने भी पिछले आए हैं उसको करो उसके बाद, आपको आ जाना है, कब 16 तारीखों, 16 तारीखों क्या करोगे, पूरे जितने भी answers है, recall करोगे, छेप्टर को लगता है, जितने question's आने की है, पता है, उसको फिर से क्या करोगे, recall करोगे, ठीक, अब देखो, आपको paper में बनाना क्या है, ठीक, एक माक्स के किते 15 कोशन इसमें चलो खुदना खासता 3-4 गरत हुए 12 माक्स तो वाला ही सकते हो ठीक, 2 माक्स के 5 कोशन एक आत्मी नमबर कटा लेकिन इसके 10 माक्स जो है इसमें से 8 माक्स आपको लाने है ठीक, 3, 4, 5, 6 6 माक्स वाले कोशन को बहुत अच्छे से लिखना है 6, 6, 12 नमबर 10 नमबर मिलेगा 5 माक्स के 2 कोशन 10 माक्स के हैं, इसमें कितने 8 ले आओ, ये दोनों में थोड़ी गरवड़ी होगी, चल जाएगा लेकिन 5 माक्स के में, 6 माक्स के में और ये दोनों में, बिल्कुल करवड़ी नहीं होनी चाहिए, ठीक, 12, 2 12, 8, 20 नमबर और ये 18 ठीक 38 नमबर आपके डायरेक्ट मिल गए सिर्फ अब इन 3 और 4 में महनत करनी है, 3 चारे महनत करोगे, आज आएगा आपका ठीक 8, 2 10, 70 ऐसे तैयारी करो, कैसे नहीं आएगा अच्छा, बहुत ज़्यादा माक्स आएंगे, लेकिन अगर तैयारी अच्छे से करोगे, तो गड़बड़ी करोगे, तो ही माक्स कमाएंगे, ऐसे तैयारी करोगे, और पेपर में बच्चे बहुत अच्छ से लिखना है, एकदम ना समझ लो, कैसे तैयारी करना है, gap desk में क्या करना है, आपको पहले क्या करना है, और one marks से question के तैयारी की बारे मैंने नहीं बताया, उसको क्या करना है, आपको क्या है, मैंने PDF नीचे दे दे रही हूँ, ठीक क्या करोगे उस पीडिया को डाउनलोड करो वन माक्स के जितने कोशन से ठीक है उसको क्या करो जैसे आपको बोर लग गया है दो माक्स का पूरा कोशन पढ़ लिया लिख लिया ठीक है अब क्या करोगे भाई अच्छा चलो मैं दो चार पार चेप्टर के वन माक्स से गुमते गामते पढ़ लो तो one marks को वैसे पढ़ो ठीक है बहुत ज्यादा प्रेशन एकदम मत दो गुमते गुमते पढ़ो पूरा पेपर के तयारी हो जाएगी यह धाई दिन बहुत है क्यों धाई दिन उसके लिए बहुत है जिसने पहले पूरे तयारी की है अभी क्या करना से प्रिवाइस करना है ठीक है तो भई क्या करोगे वन मार्क से कोशन को ब्रेक ले लेके पढ़ो दो मार्क से कोशन पहले तयार करो उसके बाद 6 मार्क से कोशन ज़िखेंगे बहुत अच्छा होगा इसलिए मैं बोली पेपर में आपको पहले 1 मांक्स का लिखोगे फिर 2 मांक्स का 3 मांक्स का, 4 मांक्स का, 6 मांक्स का, लिखना आपको अच्छी है, चलो 3 मांक्सरों, आपने कहा है यह तो 1 मांक्स लेकिन सिख्वेस मत टोड़ो سिक्वेस बिल्कुन नहीं तोडना आपको पड़ेपर में सिख्वेस सॉत पूरा वैसी ही चलते रहना चाहिए ठीक है तो ठाइ दिन में क्या करना है आपको पहले पुरे चैप्टर को एक बन देख लो अच्छा यह चैप्टर्स को blueprint को पकड़ो अपने book को पकड़ो book से पहले chapters के नाम देखो अच्छा इस chapter से जैसे राज़ितिक सास के पहले दो chapter जो है आपके सविधान निर्मान और वैवस्था ठीके सविधान सवैवस्था इससे क्या है आपके सिप 6 मार्ग से कोशन आने वाले इस चैप्टर को पहले खतम कर दो ताकि पढ़सो वापस इसको रिवाइस कर सको और इन दो दिनों में जो भी कोशन पढ़ रहे हैं उसको लिखने की कोशिश करो ठीक है लिख लोगे ना एक बार बच्चो नहीं भूलोगे फिर पढ़सो क्या करोगे आप ल खैड़े लिखने की जरूत है तो की पॉइंच लिख लो ठीक है यहीं को बहुत अच्igkeit लिखना है उसको पुरा फ्रेम करके छोड़ो ओंते में डू से तीन दीन है बहुत अच्छछे से करो और रिलैक्स हो जाओ उसको enjoy करो यह पढ़ोगे बहुत अच्छी जाएगी बच्चो ठीक है तो बच्चो यह क्या है मैंने पूरा बता दिया अब क्या करेंगे हम क्यों है आपको कल जो इसके बाद क्या है मैं दो माक्स का कोशन का वीडियो बताऊंगे उसके बाद 6 माक्स हम अलाग अलाग करना है ताकि आपका पेपर का फ्लो न बिगड़े तब सामने वाले को नंबर अच्छी से देगा तो आपका वन माक्स कोशन का मैं नेक्स वीडियो में बताऊंगे उसके बाद 6 माक्स का फिर 345 हम वैसे जाएंगे ठीक लेकिन आपको पेपर में पूरे लाइन से लिखना ह और बहुत अच्छी से परफॉर्म करना है ठीक है तो इन धाई दिनों में क्या करोगे आप वैसी ही पेपर की तयारी करो और लिख के कोशिश करो आज और कल लिखने की बहुत कोशिश करो हर आंसर को पता चल जाए कि इस इस पॉइंट में मुझे बात करनी है जो भी कोशन को रिकॉल करके रखो एक ब्लूप्रिंट देखो फिर दो मांक से कोशन को भी ठीक है बैस्ट अप्रक मेरे बच्चो पर बहुत अच्छा जाएगा बिल्कुल डरने की बात नहीं है